हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे एडेड स्कूलों की भर्ती के लिए अभी करना होगा आपको और भी इंतजार। जी हाँ, एडेड स्कूलों की जो भर्ती आप लोगों ने समझी थी चार हज़ार के लगभग जो भर्तियाँ हैं वो उसके लिए इंतज़ार करना पड़ सकता है, उसके बारे में डिटेल करेंगे क्या है क्या नहीं है। इसके अलावा आपको एसएससी ने तेरह सौ पचपन पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू की है, इसको जानेंगे। बीपीएड एमपीएड के लिए फॉर्म चौबीस से आप भर सकते हैं अगर आप इसके लिए इच्छुक हैं और पात्र भी हैं तो। अधूरी भर्तियों को निपटाएगा आपका शिक्षा सेवा आयोग और इसमें कौन कौन सी अधूरी भर्तियाँ हैं उसको हम डिटेलिंग करेंगे। अड़तीस सौ से ज़्यादा, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अड़तीस सौ से ज़्यादा पदों पर pgt के लिए आवेदन मांगे गए हैं। कहाँ की है भर्ती, किस राज्य की है, किस जिले की है, उसको जानेंगे। और अगले दो सालों में पचास लाख लोगों को रोजगार देगी उत्तर प्रदेश सरकारी, माननीय योगी आदित्यनाथ जी का बयान है, कल की न्यूज़ रिपोर्टिंग में आपने देखी होगी। तो सारी चीज़ों, इसके अलावा कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को और भी कवरिंग करेंगे। तो बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को थ्रू आउट शेयर करते रहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत में बोल दूँ, जिन मित्रों को बीएड करना है इस बार उत्तर प्रदेश बीएड पात्रता परीक्षा में अगर आप अपीयर होना चाहते हैं तो आपकी इस बार आयोजन कर रही है आपकी लखनऊ यूनिवर्सिटी। तो आपके बारह तारीख, बारह फरवरी से ग्यारह मार्च तक आपके ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। बाकी की डिटेल के लिए इन चैनल इनके वेबसाइट को विजिट करिए या आप फेमस सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगली न्यूज़ के लिए बात करते हैं, शिक्षक भर्ती की काउंसलिंग खत्म, जल्द निपटेगा आपका नियुक्ति। प्रदेश भर के सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक यानी टीजीटी के जो दो हज़ार तेरह में भर्ती हुई थी उसके तहत विभिन्न विषयों के छह सौ छह खाली पदों पर प्रतीक्षा सूची के से भर्ती के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया शनिवार को पूरी कर दी गई। तो कहीं ना कहीं अच्छी बात है। और जल्दी आप लोगों को जैसा हाई कोर्ट से ये ऑर्डर आ गया था कि जीव विज्ञान वाला विषय जो लेकर बहुत ज़्यादा प्रश्न चिन्ह बना हुआ था उसको लेकर जल्द ही सारी क्रियाकलाप कराई जाएंगी। और इन जो टीजीटी दो हज़ार तेरह के जो छः सौ छः पद खाली थे उसके लिए काउंसलिंग प्रक्रिया शनिवार को पूरी कर ली गई है और प्रपत्रों की जांच शुरू हो गई है और यह पूरा होते ही नियुक्ति देने के लिए निर्देश जिला विद्यालय निरीक्षकों को भेज दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं अच्छी बात है। और संस्कृत विषय के शनिवार को बालक वर्ग में सत्ताईस पदों के सापेक्ष सत्रह अभ्यर्थियों ने पहुंचकर काउंसलिंग कराई। वहीं बालिका वर्ग में सभी चार पदों के लिए अभ्यर्थी पहुंचे। गृह विज्ञान विषय बालक वर्ग के दो पदों के लिए काउंसलिंग हुई, वहीं बालिका वर्ग के एक रिक्त के लिए कोई नहीं आया।
सामाजिक विज्ञान विषय बालक वर्ग की छः पदों के लिए तीन अभ्यर्थी ही पहुंचे, जबकि बालिका वर्ग के लिए कोई रिक्त नहीं थी। अब यहाँ पर देखिए, अब इतने दिनों बाद आप सारी क्रियाकलाप करेंगे तो कई लोगों को तो मुझे नहीं लगता है कि ये सारी चीज़ें पता होंगी, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया ये यूपी ही एकमात्र भारतवर्ष का एकमात्र ऐसा प्रदेश है जहाँ पर भर्ती प्रक्रियाएं किस सन में शुरू होती हैं और किस सन में पूर्ण होती हैं किसी को नहीं पता है। तो कहीं ना कहीं इससे लोग अभ्यर्थियों का ही नुकसान होता है, आ, उनके भविष्य का नुकसान होता है, और जिस चीज़ के लिए वो योग्य रहते हैं उनको योग्यता के अनुसार वहाँ तक वो पहुँचने में काफ़ी बार काफ़ी बार निष्फल रहते हैं। तो कहीं ना कहीं सरकारों को, न्यायिक प्राधिकरणों को इन सारी चीज़ों पर बहुत संजीदा से, बहुत संवेदनशीलता से ध्यान देने की आवश्यकता है। और योगी बाबा ने कई इंपॉर्टेंट कल इंटरव्यू में बात रखी कि अगले दो साल में पचास लाख लोगों को रोज़गार मिलेगा। बाकी जो उनहत्तर हज़ार भर्ती है, बाकी बारह हज़ार चार सौ साठ भर्ती है, सोलह हज़ार जो भर्ती है, दो हज़ार ग्यारह के टीटी आपके जो नहीं पहुंच पाए हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं, वो भर्ती है, उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि वो तो उनके चयन पैमाने के अंतर्गत आ चुके हैं। जब भी वो अपना पोस्टर अभियान करेंगे तो उसमें वो पोस्टर में ये ज़रूर मेंशन करेंगे ये भर्तियाँ पूर्ण हो गई हैं, अंतिम चयन में चल रही हैं, इसी आधार पर इनको पचास लाख और लोगों को रोज़गार देंगे। पता नहीं किस जगह पर देंगे। और इतनी अगर रोज़गार हैं तो लोग बेरोज़गार कहीं ना कहीं बहुत अच्छे तरीके से बेरोज़गारी को ये दूर कर सकते हैं। क्या बात है, इसको देख लेते हैं। देश को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का रास्ता यूपी से जाएगा। उत्तर प्रदेश में पैसे की कमी नहीं है, यूपी में इतनी ताकत है कि पूरे देश को बैठाकर खिला सकता है, ये योगी आदित्यनाथ जी का है। अरे भैया, पूरे देश को मत खिलाइए, जो लोग यूपी वाले हैं, अभ्यर्थी हैं, जो योग्य हैं अपने शैक्षिक योग्यता के अनुसार आपने जितनी भी परीक्षाएं ली उसमें खरे पैमाने पर उतरे हैं, उनको बैठाइए मत। पूरे देश को खिलाने और नौकरी देने की अपेक्षा जो आपके राज्य के लोग हैं उनको जहाँ तक वो योग्यता निर्धारित करते हैं वहाँ तक पहुँचा दीजिए, पूरे देश को बात छोड़ ही दीजिए। कई इंपॉर्टेंट बात पर रखी, इसमें उनहत्तर हज़ार भर्ती को विशेषता बात रखी कि उनहत्तर हज़ार भर्ती अंतिम चयन में है, हालांकि कोर्ट प्रक्रम में चला, हमारी तरफ से पूरी प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी है। जैसे ही देखिए कोर्ट की बात है तो इनको अपनी तरफ से संवेदनशीलता इसमें कितनी है वो कहीं ना कहीं प्रदर्शित होती है, क्योंकि हर बार एक ही बात रखी जाती है जब भी इस भर्ती प्रक्रिया को बोला जाता है, कोर्ट का मैटर है, कोर्ट का मैटर है, बहुत अच्छी बात है, कोर्ट का मैटर है। तो आप इसके लिए कितना संवेदनशील हैं, आप इसके लिए क्या प्रयास कर रहे हैं, आप अपने प्रदेश की इस भर्ती के लिए जो प्रदेश के युवा हैं उनके लिए क्या कर रहे हैं, ये प्रश्न आज तक किसी ने नहीं पूछा है और ये प्रश्न पूछा जाना चाहिए, क्योंकि बार-बार एक ही प्रश्न एक ही उत्तर देते देते हम लोग भी पक चुके हैं सुनते सुनते, इनको भी कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लगता होगा। तो थोड़ा प्रश्न बदल कर पूछा जाए तो कहीं ना कहीं कुछ और भी उत्तर देखने को मिलेंगे जो हमारे अंदर मंतव्य है, हमारा प्रश्न, हमारे मानसिक द्वंद्वता झेल रही है हमारा जो मानसिक स्थिति जो है, तो उस पर कहीं ना कहीं नए उत्तर देखने को मिलेंगे और कहीं ना कहीं हमारी व्यथा भी शांत होगी ज़रूर। तो बात करते हैं अड़तीस सौ से ज़्यादा पदों के लिए मांगे गए हैं आवेदन pgt के। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग HSSC की तरफ से ये क्रियाकलाप किया गया है। सत्रह फरवरी 2020 आवेदन शुरू हो चुका है और दो मार्च तक आवेदन कराया जाएगा। पाँच मार्च 2020 है फीस की भुगतान की अंतिम तिथि और बयालीस वर्ष है इन पदों पर अधिकतम आयु के उम्मीदवारों के लिए। इन पदों के लिए 26 अगस्त 2019 को पहले नोटिफिकेशन जारी किया गया था। अगर आप उस समय इन पदों के लिए आवेदन नहीं कर पाए हैं तो अब आवेदन आप कर सकते हैं। और सामान्य वर्ग के लिए आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये, जबकि आरक्षित वर्ग के लिए उम्मीदवारों के लिए एक सौ पच्चीस रुपये परीक्षा शुल्क जमा कराना होगा और चयनितों को प्रवेश पत्र में ही नियुक्ति दी जाएगी। और माफ़ करिएगा, प्रवेश पत्र मैंने यहाँ पे प्रदेश में ही यानी हरियाणा में ही। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने शिक्षकों के अड़तीस सौ चौंसठ पदों के लिए वैकेंसी निकाली है। इन पदों पर आवेदन की प्रक्रिया सत्रह फरवरी से शुरू हो चुकी है और इच्छुक व योग्य उम्मीदवार दो फरवरी दो हज़ार बीस तक, दो मार्च दो हज़ार बीस तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और अलग-अलग विषयों का विषयवार अगर मैं दिखाऊँ, थोड़ा इसको डिटेल करता हूँ ताकि जिन अभ्यर्थियों की इसकी अगर जो लोग यहाँ तक पहुँच जाएँ और एक अभ्यर्थी का भी इससे फ़ायदा हो सकता है तो कहीं ना कहीं मेरा वीडियो बनाना सफल रहेगा। बायोलॉजी के एक सौ सत्ताईस, pgt की बात है, केमिस्ट्री के एक सौ इकतीस, कॉमर्स के तीन सौ चार, सिविल साइंस के तेरह सौ तिहत्तर सबसे ज़्यादा पद हैं सिविल साइंस के। आ, सिविल साइंस यहाँ लिखा गया है, ये सोशल I think होगा आपका या जो भी हो इनका। अंग्रेजी के पाँच सौ तीस, फाइन आर्ट्स के पैंतीस, हिंदी के चौवन चौरानवे, इतिहास के तीन सौ उनतीस, गणित के पाँच सौ बाईस, संगीत के पैंतीस, फिजिकल एजुकेशन के दो सौ इकतालीस, उर्दू के लिए छः और कंप्यूटर साइंस के सैंतीस पदों के लिए भर्ती की जाएगी। और अठारह से बयालीस वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए। बाकी भारतीय विधि के अनुसार आप आरक्षित वर्ग के उम्मीदवार आपको छूट मिलेगी। और योग्यता क्या है pgt के लिए, तो आप पीजी होने ही चाहिए। और वहाँ का आपके लिए जो योग्यता है इसको आप डिटेल देख लीजिए। और उम्मीद करूँगा अगर एक व्यक्ति का भी इससे फ़ायदा, अगर आप कहीं पे चयनित हैं या आप इसके लिए इच्छुक नहीं हैं तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी एक व्यक्ति को अपनी योग्यता के अनुसार यहाँ पर चयन प्राप्त हो जाए। और बीपीएड एमपीएड के फॉर्म चौबीस से भरे जाएंगे। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबंधित कॉलेजों में बीपीएड, एमपीएड, बीयूएमएस, एमडी और एमएस यूनानी कोर्स के फॉर्म चौबीस फरवरी से ऑनलाइन हो जाएंगे। ये यूनिवर्सिटी की साइट पर C C S university dot A C dot in पर ऑनलाइन आपके भरे जाएंगे। और बीपीएड एमपीएड कोर्स में केवल वही स्टूडेंट अपनी फॉर्म भरेंगे जिन्होंने काउंसलिंग के जरिए कॉलेजों में प्रवेश लिए थे। वीवी ने कार्यक्रम वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं, आपके जाकर दो हज़ार उन्नीस बीस में मुख्य परीक्षाएं और इनके लिए एक्स स्टूडेंट जो भी डिटेल है आप इनकी वेबसाइट पर जाकर C C S university dot A C dot in पर चेक कर सकते हैं।
एसएससी ने तेरह सौ पचपन पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू की है। केंद्रीय दफ्तरों के सभी पद 10 से 12 जून के बीच होगी परीक्षा। भर्ती के लिए 20 मार्च तक आपके जाएंगे ऑनलाइन आवेदन। तो एसीओ के सर्वाधिक एक सौ इक्यासी पद हैं और एसएससी की तरफ से ये पद आपके शुरू हो चुके 20 मार्च आपके ऑनलाइन करने की लास्ट डेट है, ठीक है। अगर आप इसको लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर देख लीजिए। और तेरह सौ पचपन में सर्वाधिक एक सौ इक्यासी पद असिस्टेंट कम्युनिकेशन अफसर एसीओ के हैं। यह पद गृह मंत्रालय के directorate of coordination police wireless के हैं और एक सौ इक्यासी पद तिहत्तर अनारक्षित हैं, बयालीस ओबीसी हैं, पंद्रह एससी, तैंतीस पद पंद्रह एसटी और तैंतीस पद एससी के हैं और अठारह प्लस ईडब्ल्यूएस आरक्षित हैं। बाकी की कई ढेर सारी चीज़ें हैं, आप जाकर वेबसाइट पर चेक कर लीजिए। और इसके लिए अगर आप योग्य हैं तो ज़रूर से ज़रूर फॉर्म भरते रहिए। और अपनी इससे देखिए प्रॉब्लम क्या है कि हम लोग एक जगह स्थायित्व है, रुके हुए हैं, कहीं ना कहीं अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए, क्योंकि कोशिश करने वाले को हार तो होती नहीं है। अगर आप एक जगह चयनित हो चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है। आगे के लिए दिन प्रतिदिन अपने आप में बेहतर अनुभव करते रहिए, कुछ बदलाव अपने आप में देखते रहिए कि कल की अपेक्षा आज मेरे में बदलाव हुआ है, आज मैंने कुछ नया सीखा है, नहीं सीखा है। तो अपने आप को टारगेट में डालिए और अपने उस टारगेट को, छोटे-छोटे टारगेट को अचीव करते रहिए। कहीं ना कहीं सफलता होने के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ही आवश्यक हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है एडेड स्कूलों की। एडेड विद्यालयों में नहीं शुरू हो सकी जूनियर स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती और प्रबंधक नहीं, अब चयन आयोग करेगा नियुक्ति। जिले में हैं तिरासी विद्यालय, रिक्तियों की मांगी गई जानकारी। ये आपकी प्रतापगढ़ की बात न्यूज़ अपडेट की गई है। ये पूरे अगर बात की जाए प्रदेश भर में तो ये तो एक ज़िले की तिरासी विद्यालय हैं, बाकी पूरे अगर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर देखते हैं बीएससी प्रतापगढ़ ने बोला है अशोक कुमार सिंह जी ने कि सहायक सहायता प्राप्त जूनियर विद्यालयों से अध्याचन मांगा गया है। ऐसे प्रधानाध्यापक जो रिक्तियों की सूचना दो दिन के भीतर नहीं देंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, प्रबंधक के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। यानी ये सभी चाहते हैं कि जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू हो और जो अभ्यर्थी इसके लिए प्राथमिक नहीं उच्च प्राथमिक के टीटी पास अभ्यर्थी इसके लिए योग्य माने जाएंगे। और अपनी तरफ से जो भी डिटेलिंग के लिए है यहाँ से बने रहिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अगर प्रधानाध्यापकों जूनियर स्कूलों के शिक्षकों की बात की जाए तो टीटी ट्रेंड अभ्यर्थी को ही पात्र बनाया जाएगा, जिसमें पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक व बीएड को वरीयता दी जानी है। तो कहीं ना कहीं ये इम्पोर्टेंट बात है। बाकी लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए Rai Educational के साथ। धन्यवाद।